जय श्री राम मित्रों, डिक्टेशन स्टार्ट। यह अपील जबलपुर उच्च न्यायालय के कोष्टक दांडिक पुनरीक्षण पक्ष के कोष्टक 25 छः 2022 के निर्णय और आदेश के विरुद्ध है। विराम। उठाया गया प्रश्न प्रत्यर्थी के पक्ष डैश कथन में उल्लिखित है और हमारे विचार से सही रूप में उल्लिखित है। विराम। प्रश्न यह है कि क्या उच्च न्यायालय को दंड प्रक्रिया संहिता की धारा पाँच सौ इकसठ डैश क के अधीन दो प्रथम इत्तला रिपोर्टों के अनुसार में की गई संपूर्ण कार्यवाही अभिखंडित करने की शक्ति थी। विराम। प्रत्येक मामले में परिवादी एक एस एम सालेह था। विराम। पहली रिपोर्ट ग्यारह छः दो हज़ार बाईस को की गई और बाद वाली उसी वर्ष 9 सितंबर को। विराम। पहली रिपोर्ट में अपराध दंड संहिता की धारा 420 का उल्लंघन बताया गया। विराम। तथ्य शिथिल एवं अव्यवस्थित रूप से वर्णित हैं और ठीक विवरण प्रस्तुत नहीं करते। विराम। परिणामस्वरूप कॉमा कम से कम यह संदिग्ध है कि क्या अपराध का ऐसा वर्णन नहीं होना चाहिए था कि वह धारा 420 की बजाय 417 का उल्लंघन करके किया गया। विराम।
दोनों में महत्वपूर्ण अंतर यह है कि धारा 420 के विरुद्ध अपराध संक्षेप में संक्षेप में है और धारा 417 के विरुद्ध संज्ञेय तथा उसका अन्वेषण केवल मजिस्ट्रेट के अनुदेश पर ही किया जा सकता है कॉमा जबकि दूसरे मामले में पुलिस दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवन एवं एक सौ छप्पन के अधीन स्वप्रेरणा से ही कार्रवाई कर सकती है विराम। पैरा चेंज। जो भी हो और स्वयं रिपोर्ट में अपराध जैसा भी वर्णित हो कॉमा हमारा समाधान हो गया है कि रिपोर्ट से धारा 409 के विरुद्ध अपराध बनता है कॉमा जो भी संज्ञेय अपराध है और संभवतः धारा 40 के विरुद्ध भी अपराध है विराम। इसके अतिरिक्त पश्चातवर्ती रिपोर्ट कॉमा यद्यपि उसमें भी विवरण कम ही है कॉमा स्पष्ट रूप से धारा 409 के विरुद्ध अपराध का आरोप प्रकट करती है और उसमें इसी अपराध का वर्णन है विराम। अतः हमारे विचार से दोनों प्रथम इत्तला रिपोर्टें अभियुक्त पर संज्ञेय अपराधों का आरोप लगाती हैं कॉमा जिनके अंतर्गत पुलिस को मजिस्ट्रेट के आदेश के बिना जांच करने का अधिकार है विराम। हमारी राय में यह उल्लेख करना इसलिए आवश्यक है कि हमारे समक्ष प्रत्यर्थी की ओर से यह जोरदार तर्क किया गया है कि मात्र आरोप जिस पर ध्यान दिया जा सकता है, दोनों रिपोर्टों में से प्रथम में अंतर्विष्ट है कॉमा तथा उसमें आरोप असंज्ञेय अपराध का था कॉमा अतः दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 155 के अधीन पुलिस जांच मजिस्ट्रेट के आदेश के बिना नहीं कर सकती थी विराम। पैरा चेंज। जैसा कि हमने समझा है कॉमा तर्क यह है कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवन से एक सौ छप्पन तक के अधीन रिपोर्ट केवल वह थी जो उन्नीस छः दो हज़ार बाईस को लिखी गई कॉमा बाद में प्रक्रम में पाँच सितंबर के लिखित कथन इत्तला रिपोर्ट नहीं थे, बल्कि अन्वेषण के अनुक्रम में संहिता की धारा एक सौ इकसठ और एक सौ बासठ के अधीन अभिलिखित कथन थे विराम। अतः किसी संज्ञेय अपराध की कोई रिपोर्ट नहीं थी कॉमा जिसके बारे में पुलिस को जांच करने का अधिकार था कॉमा बल्कि केवल एक असंज्ञेय अपराध था कॉमा जिसके बारे में यदि अन्वेषण अधिकृत किया जाना था तो मजिस्ट्रेट के आदेश की आवश्यकता थी विराम। हम इस तर्क से सहमत नहीं हो सकते विराम। हम बताएंगे कि इस मामले में प्रत्यर्थी प्रत्येक दस्तावेज को एक अलग प्रथम इत्तला रिपोर्ट मानता है और वास्तव में उसकी ओर से किए गए तर्क के आधार पर यह सही है विराम। स्टॉप। धन्यवाद।